हेलो गाइस, मैं हूं रयान। आज की वीडियो भाई काफी ज्यादा धमाकेदार होने वाली है। गाइस ये है एक मॉन्स्टर टायर और आज मैं इसको लगाने वाला हूं अपनी losi promoto MX bike के अंदर। देखते हैं गाइस फिर क्या होने वाला है। जैसे कि आप लोगों को पता होगा, जब मैंने मॉन्स्टर टायर को एक्समैक्स के अंदर लगाया था तो भाई उसके अंदर एक काफी खतरनाक सी आवाज भी आ रही थी, उसकी स्पीड भी बढ़ गई थी और वो कार बहुत ही अच्छे से चल भी रही थी। तो आज देखेंगे गाइस ये टायर लगाने के बाद इसके साथ क्या होने वाला है। यार ये टायर का प्राइस पता है 6000 रुपीज है। इतने में तो यार एक रियल कार का टायर ही आ जाएगा। और देखो गाइस एक और चीज भी मैं आज करने वाला हूँ, जैसे कि ये काफी बड़े बड़े साइज के आप मॉन्स्टर टायर्स देख सकते हो। इसको मैंने लगाया था पहले अपनी एक्स मैक्स के अंदर, आज मैं ये टायर फिट करने वाला हूँ अपनी XRT के अंदर। देखेंगे गाइस फिर क्या होता है। आज मेरे पास आ चुकी है ये फोर्ड ब्रोंको। फोर्ड ब्रोंको के अंदर आज टायर्स को चेंज करेंगे, इसके अंदर लगाएंगे ये ट्रैक्सेस के ट्रैक्स, फिर देखते हैं गाइस क्या होता है। साथ में देखो यार आज रेस कराने के लिए मैं लेके आ चुका हूं X5 motorcycle, इसकी भी रेस कराएंगे आज हमारी बाइक के साथ। और गाइस हमारी XRT के साथ भी आज मैं इसकी रेस कराने वाला हूं। देखते हैं ये पेट्रोल वाली बाइक अपनी इलेक्ट्रिक बाइक को हरा पाएगी या फिर नहीं। बड़ा मजा आने वाला है। चलो पहले टायर को फिट करते हैं। तो ये टायर मैंने खरीदा है प्रो लाइन के पास से, भाई इसको USA से मंगवाया है। तो एक बार इसको निकाल के मैं आपको टायर दिखा देता हूँ फटाफट से, ये टायर कैसा होता है। ये देखो गाइस, ये है प्रो लाइन मॉन्स्टर टायर। इसके ऊपर इस तरीके की ग्रिप बनी होती है ताकि इसको हम लोग सैंड में या फिर कीचड़ वगैरह में चला सके। तो ये बाइक के अंदर सिर्फ एक ही टायर फिट होता है, वो पीछे की तरफ। ये टायर को निकाल के ये टायर मैं इसके प्लेस में रिप्लेस करने वाला हूँ। बाकी फटाफट से इसको खोलते हैं। टायर फिट करने के लिए देखो ये जो नट है इसको हम लोगों को खोलना पड़ेगा। इसके लिए ये स्पैनर का मैं यूज़ करने वाला हूँ। तो फटाफट से इसको यहाँ से खोल देता हूँ। तो उसके बाद जो टायर है काफ़ी आसानी से निकल के आ जाएगा। भाई मेरे को भी पता नहीं है इसके अंदर क्या होने वाला है अभी, क्योंकि मैंने आज से पहले देखो बाइक के अंदर कोई भी टायर नहीं डाला है। ये देखो यार इतना बड़ा कील है इसके अंदर। टायर को जो है थोड़ा सा सामने खिसकाएंगे ताकि इसकी चेन मैं निकाल सकूं। ये चेन उतर चुकी है। देखो गाइस बिल्कुल जैसे रियल बाइक्स में चेन होती है ना, वैसे ही वाली चेन दी गई है इसके अंदर, मेटल की चेन है पूरी। और टायर जो है बाहर निकल के आ चुका है, काफ़ी आसानी से निकल गया यार ये तो। ये जो स्प्रॉकेट है इसको निकाल के ये टायर के ऊपर लगाना पड़ेगा, तो इसको निकाल लेते हैं पहले।
तो ये मशीन की हेल्प से मैं इसके सारे के सारे स्क्रूज खोल लूंगा। यार मेरे को तो इसका सिस्टम जो है पूरा का पूरा रियल बाइक जैसा ही दिखता है। बाकी यहाँ पे एक इसका डिस्क ब्रेक भी है, इसको भी खोल लेते हैं फटाफट यहाँ से। देखो ऑलमोस्ट इसका डिस्क ब्रेक भी जो है बाहर निकल के आ चुका है। अब यहाँ पे इसके बेरिंग का पूरा का पूरा एक सेट है, इसको भी निकालना है। अब ये जो सेट है ये हमारे नए टायर के अंदर मैं फिट करने वाला हूँ। इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो देखो ये जो बेरिंग का सेट है यहाँ पर आकर प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएगा। अब इसके ऊपर मैंने ये जो स्प्रॉकेट है इसको वापस से मशीन की हेल्प से फिट कर दिया है। यार देखो इतने ढेर सारे स्क्रूज दिए गए हैं इसके ऊपर।
देखो गाइस यहाँ पे स्प्रॉकेट भी फिट हो चुका है, साथ में डिस्क भी फिट हो चुका है। अब टायर को लगाना है इसके अंदर।
तो यहाँ से मैं इसको फिक्स कर देता हूँ। पर पहले चेन चढ़ाएंगे, ये चेन तो लग चुकी है, अब ये बड़ा सा कील इसके अंदर आ जाएगा।
अब इसका ये जो पीछे का सिस्टम है ना भाई साहब, देख लो पूरा का पूरा रियल बाइक के जैसा ही दिया गया। यहीं से ही हम लोग इसकी चेन ढीली भी कर सकते हैं या फिर टाइट भी कर सकते हैं। ये बाइक कंप्लीटली रेडी हो चुकी है दोस्तों। तो अब अपग्रेड करेंगे हमारी ट्रैक्सेस फोर्ड ब्रोंको को, ठीक है। इसके ये जो टायर्स है मैं खोल लेता हूं क्योंकि हम लोगों को अब इसके ऊपर लगाना है ये ट्रैक्सेस के ट्रैक्स। देखो यहाँ से ये फिक्स हो जाएगा। इसके अंदर तो यार शॉक एब्जॉर्बर्स भी दिए गए हैं। एक्चुअली ये ट्रैक्स डिफेंडर के ऊपर तो काफी अच्छे से फिक्स हो गए थे, तो आज मैं देखने वाला हूं क्या ये फोर्ड ब्रोंको के ऊपर भी अच्छे से फिक्स हो पाएंगे या फिर नहीं, ठीक है। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं। ये देखो गाइस, फोर्ड ब्रोंको के ऊपर भी ये बहुत अच्छे तरीके से फिक्स हो जाते हैं। फोर्ड ब्रोंको भी अपग्रेड हो चुकी है।
तो गाइस अब देखते हैं ये टायर्स XRT के अंदर लगा के ये फिट हो पाएंगे या फिर नहीं, क्योंकि जो इसकी हाइट है वो थोड़ी सी कम दी गई है एक्समैक्स के मुकाबले में। मेरे को लग रहा है गाइस काफ़ी आराम से फिट हो ही जाएगा, क्योंकि देखो ये थोड़ी सी चौड़ी है एक्समैक्स के मुकाबले में, तो इसके जो टायर्स है इसके नीचे जाके फंसेंगे नहीं। ये एक टायर तो लग चुका है,
अब एक और टायर भी लगा देते हैं। उसके ऊपर ये नट भी फिक्स करना पड़ता है। उसके साथ देखो ये स्पैनर से भी इसको कसना पड़ता है क्योंकि ये कार बहुत ज्यादा स्पीड चलती है। अगर हम इसको ज्यादा नहीं कसेंगे तो ये टायर बाहर भी निकल के आ सकते हैं।
तो गाइस देखो इसके अंदर नया टायर लगाने के बाद इसका लुक जो है कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। बाकी इसके अंदर भी मैंने ट्रैक्स को लगा दिया है। ट्रैक्स लगाने के बाद देखो यार ये काफ़ी ज़्यादा बड़े साइज़ की लग रही है। साथ में देखो भाई इसकी तो भाई साहब एकदम खतरनाक वाली है, मॉन्स्टर कार जैसी दिखाई दी है। चलो गाइस अभी हमारे पास जो पेट्रोल वाली बाइक है उसके अंदर पेट्रोल डालते हैं, इन सभी के साथ रेस लगाएंगे। ये रहा मेरे पास पेट्रोल, तो इसके अंदर डाल देते हैं गाइस। भाई ये काफ़ी ज़्यादा तेज़ चलती है यार, ये डाल देता हूँ मैं इसके अंदर। तकरीबन 1 लीटर तक का पेट्रोल आता है।
इसके पीछे एक और टैंक है, वहां पे ऑयल भी इसके अंदर डालना पड़ता है इसको चलाने के लिए, ठीक है। प्रोमोटो MX bike भी रेडी हो चुकी है, फोर्ड ब्रोंको भी रेडी हो चुकी है। अब कराते हैं गाइस इन सभी के बीच में रेस। उससे पहले ये प्रोमोटो MX कैसे चल रही है एक बार इसको थोड़ा सा टेस्ट करके देख लेते हैं, ठीक है। इसको अभी छोड़ते हैं यहाँ से। ओहो गाइस देख रहे हो इसके अंदर पावर कितनी ज्यादा बढ़ चुकी है। अरे यार ये तो मेरे से बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं हो रही है। मेरे को लग रहा है गाइस इसको थोड़ा धीरे चला के मेरे को वापस से प्रैक्टिस करना पड़ेगा। अरे बाप रे, जस्ट यहाँ पे मैं थोड़ा सा एक्सेलरेट कर रहा हूँ ना, देखो गाइस बाइक इस तरीके के स्टंट करने लग रही है। पहले बाइक अगर नीचे गिर जाती थी ना तो अपने आप बिल्कुल भी नहीं चलती थी। इस बार देखो यार पावर ज्यादा बढ़ने के कारण यहाँ पे मैं जैसे ही थोड़ा सा ज्यादा एक्सेलरेट कर रहा हूँ बाइक अपने आप ही चलने लग रही है। बाकी ये गड्ढे में गिर गई थी यार, देखो यहाँ पे भी भाई इसने तबाही मचा के रखी है। ये देखो, अरे बाप रे बहुत ज्यादा पावर इसकी बढ़ चुकी है यार। एक बार मेरे को थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेने दो गाइस, फिर आपको मैं बताता हूं कि ये बाइक क्या क्या चीजें कर सकती है। अब देखो यार मेरा हाथ जो है ये बाइक के ऊपर जम चुका है। अभी थोड़े से स्टंट करके दिखाता हूँ। ये देखो ये वाला स्टंट तो यार एकदम गजब का था। पीछे का टायर पे पूरी तरीके से ये बाइक बैलेंस करके चल रही है। ओ my God, मिट्टी में तो यार बताने की जरूरत नहीं है। देखो यहाँ पे अभी आपको मैं थोड़ा सा चला के बता देता हूँ, क्योंकि ये जो टायर है खासतौर पे मिट्टी में और कीचड़ में चलाने के लिए ही बनाया गया है। और ये ऑफ रोडिंग तो यार बहुत ही मस्त तरीके से कर रही थी। बाकी इसको मैंने यहाँ से निकालने के लिए ट्राई किया था, पर ये गड्ढे के अंदर फंस गई थी थोड़ी देर के लिए।
अब देखो मैं फोर्ड ब्रॉन्को को चलाने वाला हूँ, देखते हैं भाई ये कितने अच्छे तरीके से चलती है। साथ में इसकी थोड़ी सी ऑफ रोडिंग भी मैं आपको करा के बताने वाला हूँ। ओ my God guys, देखो इसकी जो स्टेबिलिटी है वो काफी ज्यादा खतरनाक हो चुकी है। क्या ही चल रही है यार ये रोड के ऊपर। देखो भाई, देखो अभी इसके साथ ऑफ रोडिंग कराने वाला हूँ मैं। अभी इसको धीरे धीरे करके इस गड्ढे के अंदर लेके आने वाला हूँ। ओ आ चुकी है गड्ढे के अंदर भाई साहब। अभी इसको चला रहा हूँ। ओ my God, देखो क्या ही मस्त तरीके से चल रही है। काम करते हैं, अभी इसको ऊपर चढ़ाते हैं यार। यहाँ से देखते हैं क्या ये अपने आप ऊपर चढ़ पाएगी या फिर नहीं। और नो गाइस, देखो पूरी ट्राई कर रही है और ऑलमोस्ट ऊपर भी चढ़ के आ चुकी है। अब देखो गाइस, एक काम करता हूँ मैं यहाँ पे चढ़ा के
देखते हैं ये इतनी ऊपर चढ़ पाएगी या फिर नहीं। ठीक है, इसको वापस से मैंने गड्ढे के अंदर उतार दिया। यहाँ पे देखो इस काफी बड़ी क्लाइंबिंग है। ओ नो, ये तो पलट गई यार। फिर एक बार ट्राई करते हैं इसको सीधा करके। यहाँ पे मैं इसको रख देता हूँ। यहाँ पे जो मिट्टी है वो काफी ज्यादा लूज है। देखो गाइस, यहाँ पे बीच में बहुत ही बड़ा सा गैप था, ये गैप में ये फंस गई थी। बाकी गाइस छोटे मोटे गैप है तो निकल रही है, बड़े गैप आने पे ये फंस रही है, क्योंकि इसका जो वेट है ये ट्रैक्स लगाने के बाद काफी ज्यादा बढ़ चुका है। अब एक बार XRT को भी चला के देखते हैं। अरे गाइस क्या ही दहाड़ रही है यार ये कार। इसके अंदर टायर्स डालने के बाद भाई इसकी तो आवाज ही चेंज हो चुकी है। बाकी इसकी परफॉर्मेंस देखो यार, ओ my God, मैंने तो बिल्कुल भी नहीं सोचा था गाइस इसके अंदर मॉन्स्टर टायर लगाने के बाद ये बड़ी सी बड़ी बाइक को भी टक्कर दे देगी ऐसे। अब देखो यहाँ पे ये गड्ढे में तो भाई चुटकी बजाते ही निकल चुकी है। ओ my God guys, ये तो एक्समैक्स से भी ज्यादा पावरफुल मेरे को लग रही है। बाकी अब थोड़ी सी कलाबाजियां करते हैं अपनी XRT के साथ। ये देखो गाइस कितनी आसानी से निकल रही है यार ये इतने बड़े बड़े गड्ढों के अंदर से भी। अब एक काम करते हैं गाइस, ये बड़े से क्रिएटर के अंदर अब चलाते हैं अपनी XRT को, देखते हैं गाइस क्या इसके अंदर से निकल पाएगी या फिर नहीं। काफी बड़ा क्रिएटर है। अपना जो कैमरा है यहाँ पे जस्टिफाई नहीं कर रहा है गाइस, यहाँ से मैं निकालने की ट्राई कर रहा हूँ। ओ तेरी भाई, ये तो पत्थर से टकरा गई थी। फिर एक बार ट्राई करते हैं गाइस यहाँ से निकालने के लिए। ये देखो अभी मैं इसको क्लाइंबिंग के पास लेके जाने वाला हूँ। ये जंप मार के निकल चुकी है यार। मैंने नहीं सोचा था कि इसके अंदर ये टायर डालने के बाद ये इतनी खतरनाक बन जाएगी। बड़े से बड़े गड्ढे के अंदर से भी बहुत इजीली निकल रही है।
वैसे एक बार ये जो हमारे पास पेट्रोल वाली स्कूटर है इसको भी चला के दिखा देता हूँ। इसको इस तरीके से खींचेंगे तो इसका इंजन स्टार्ट हो जाएगा। तो इसके ऊपर खड़ के भी चला सकते हो या फिर सीट के ऊपर बैठ के भी चला सकते हो। यहाँ पे इसका एक्सेलरेटर है, ये देखो गाइस अभी चला रहा हूँ मैं इसको।
बिल्कुल एक रियल स्कूटर जैसा ही आवाज करता है, क्योंकि इसके अंदर 50 सीसी का इंजन लगा हुआ है। अब रेस कराते हैं X5 scooter versus XRT के बीच में, देखते हैं इन दोनों में से कौन जीतता है।
अरे गाइस ये जो XRT है काफी ज्यादा तेज है, देखो कितनी दूर ये निकल चुकी है। यहाँ पे अभी मैंने XRT के अंदर आधा ट्रिगर भी प्रेस नहीं किया है, इसने तो यार इसको काफी ज्यादा डिस्टेंस से हरा दिया है। क्लियरली XRT बहुत ज्यादा तेज है ये स्कूटर के मुकाबले में। अब रेस होने वाली है XRT versus Losi Pro Moto MX bike के बीच में। दोनों के ही टायर्स यहाँ पे चेंज हो चुके हैं। ठीक है गाइस, देखते हैं कौन जीतता है। यहाँ पे रेस स्टार्ट हो चुकी है, दोनों ही व्हीली मार के आगे जाने के लिए पूरा ट्राई कर रहे हैं। अरे गाइस ये देख रहे हो, दोनों बिल्कुल साइड बाय साइड चल रहे हैं। दोनों को यहां से मैंने टर्न करा लिया है। ये क्या है भाई, ये डॉगी बीच में कहां से आ चुका है। ठीक है, रेस वापस से स्टार्ट हो चुकी है गाइस, दोनों बिल्कुल इस बार भी साइड बाय साइड चल रहे हैं। अरे गाइस पहले राउंड में तो दोनों के बीच में टाई हो चुका है। अब देखते हैं सेकंड राउंड में कौन जीतता है। यहाँ पे बाइक पीछे से आ रही है। Oh my god guys, second round में भी दोनों बिल्कुल साइड बाय साइड चल रहे हैं। पर थर्ड राउंड में देखो गाइस गेम चेंज होने वाला है ऐसा मेरे को लग रहा है। फटाफट तरीके से बाइक ने यहाँ पे टर्न ले लिया है और बाइक थर्ड राउंड में जीत चुकी है। बाइक यहाँ पे लगातार 120 की स्पीड से चल रही है। देखो गाइस सेकंड राउंड में भी आगे निकल चुकी है। अपनी जो XRT है वो 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है। तो क्लियरली यहाँ पे Losi Pro Moto MX bike जीत चुकी है गाइस। मेरे को तो बिल्कुल भी नहीं लगा था कि यार ये XRT को भी हरा देगी रेस में। टायर चेंज करने के बाद इसकी स्पीड के साथ साथ इसकी स्टेबिलिटी भी काफी ज्यादा बढ़ चुकी है। अब पावर टेस्ट करेंगे गाइस। देखो XRT के अंदर भी टायर्स चेंज है, ये फोर्ड ब्रोंको के अंदर भी टायर्स मैंने चेंज कर दिए। देखते हैं गाइस यहाँ पे कौन किसको हराता है। यार मेरे को तो लगा था कि ये फोर्ड ब्रोंको इसको काफी कड़ी टक्कर देगी, पर XRT ने तो इसको धूल चढ़ा के रख दिया है। काफी आसानी से XRT इसको घसीट के लेके जा रही है। क्लियरली पावर टेस्ट में अपनी XRT जीत चुकी है। यहाँ पे फोर्ड ब्रोंको तो इसको बिल्कुल भी रोक नहीं पा रही है दोस्तों। अब देखते हैं ये पेट्रोल स्कूटर क्या अपनी XRT का मुकाबला कर पाएगा या फिर नहीं। दोनों के बीच में एक रस्सी को मैंने बांध दिया है। देखते हैं गाइस टग ऑफ वॉर में कौन जीतता है। चलो स्टार्ट करते हैं, 3 2 1। और देखो गाइस दोनों के बीच में लड़ाई चालू हो चुकी है। यहाँ पे मेरे को लगा था कि ये पेट्रोल स्कूटर इसको काफी आराम से खींच के लेके जाएगा, पर XRT ने इसको बहुत आसानी से रोक लिया है। देखो गाइस दोनों पूरी तरीके से लगे हुए एक दूसरे को हराने में। अरे बाप रे, यहाँ पे इतनी ज्यादा मिट्टी उड़ रही थी कि यार मैंने तो स्कूटर को यहीं पे ही छोड़ दिया है।
XRT जो है इसको नहीं खींच पा रही है। बाकी इन दोनों के बीच में टाई हो चुका। 2 सिलेंडर 50 सीसी वाली पेट्रोल स्कूटर ने इसको काफी सही से रोक रखा है यार। अगर ये वीडियो पे 50 के लाइक आएंगे तो मैं XRT और अपनी बाइक को पानी के ऊपर यानी कि तालाब में आपको चला के भी बताने वाला हूँ।
तो आज मैं देने वाला हूं 10 लोगों को शाउट आउट। पहला नाम है रियांश, अब्दुल रहमान, नैतिक, हर्ष, नितिन, अनमोल, अरशद, शाद, जैनुल, अंश। Thank you दोस्तों इतने अच्छे कमेंट्स करने के लिए। अगर दोस्तों आपको भी चाहिए शाउट आउट तो इस वीडियो पे कर देना लाइक, नीचे कर देना कमेंट। Bye bye.